जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को class 12th chemistry के अंतर्गत यूनिट सेवन P block के तत्व पढ़ा रहा हूँ, जिसमें कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वर्ग सोलह के तत्व यानी कि आक्सीजन परिवार चल रहा है। और हमारा आज के वीडियो का जो टॉपिक है वो है डाई ऑक्सीजन, जिसे हम सामान्यतः ऑक्सीजन गैस भी कहते हैं और जिसे हम O2 से प्रदर्शित करते हैं। तो यदि हम बात करें डाई ऑक्सीजन की तो यह वर्ग सोलह का तत्व है तथा यह एक अधातु है और बहुत ही अधिक क्रियाशील होता है। और जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि आधुनिक आवर्त सारणी में इसे कैल्कोजेन ग्रुप में रखा गया है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि वर्ग सोलह के तत्वों को हम कैल्कोजेन कहते हैं। तो यदि हम बात करें ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन एक द्विपरमाणुक अणु है, अर्थात दो ऑक्सीजन तत्व के परमाणु आपस में मिलकर डाई ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं और इसका जो रासायनिक सूत्र है वो होता है O2। बात करें हम ऑक्सीजन यानी कि डाई ऑक्सीजन की उपस्थिति की तो डाई ऑक्सीजन वायुमंडल में बीस दशमलव नौ प्रतिशत पाया जाता है, या फिर हम कह सकते हैं लगभग इक्कीस परसेंट पाया जाता है। यह जीवों के लिए बहुत ही आवश्यक है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो ऑक्सीजन है जीवों की श्वसन प्रक्रिया के लिए आवश्यक है, तो चाहे जंतु हो या पौधे, सभी श्वसन के लिए ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि यह जीवों के लिए बहुत ही आवश्यक है। और इसके साथ साथ डाई ऑक्सीजन या फिर हम कह सकते हैं ऑक्सीजन की आवश्यकता किसी भी वस्तु के दहन के लिए आवश्यक होता है, यानी कि किसी भी वस्तु को जलाने के लिए हमें ऑक्सीजन की ही आवश्यकता पड़ती है। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं डाई ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीजन गैस बनाने की विधि, जिसे हम विरचन भी कहते हैं। तो प्रयोगशाला में डाई ऑक्सीजन क्लोरेट या फिर नाइट्रेट या फिर परमैंगनेट को गर्म करके प्राप्त किया जाता है। तो आइए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है पोटेशियम क्लोरेट, जिसका फार्मूला होता है के सी एल ओ थ्री। यहाँ पर हमने इसको गर्म किया और गर्म करने के साथ साथ हमने उत्प्रेरक के रूप में लिया है एम एन ओ टू। तो जब हमने गर्म किया तो के सी एल और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न हुआ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पोटेशियम क्लोरेट को अगर हम ऐसे भी गर्म करेंगे तो पोटेशियम क्लोराइड और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होगी। और यदि हम उत्प्रेरक के रूप में मैंगनीज डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं तो यह उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है और यह प्रक्रिया तेज़ी से होती है। और साथ ही साथ इस अभिक्रिया में जो ऑक्सीजन की मात्रा है यानी कि जो उत्पन्न ऑक्सीजन है उसकी मात्रा भी बढ़ जाती है। तो यहाँ पर अभिक्रिया में हमने पोटेशियम क्लोरेट के दो भाग लिए हुए हैं। तो जब इसको हम गर्म करते हैं तो पोटेशियम क्लोराइड का दो भाग और तीन भाग ऑक्सीजन गैस की उत्पन्न होती है। तो इस अभिक्रिया को आप याद कर लीजिए क्योंकि ये बहुत कॉमन रिएक्शन है और आपको केमिस्ट्री में बहुत बार ये रिएक्शन देखने को मिला होगा।
आइए ऑक्सीजन निर्माण की यानी कि ऑक्सीजन के विरचन की एक और विधि को देखते हैं जिससे कि ऑक्सीजन का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने लेड नाइट्रेट लिया है, यानी कि P B N O three का होल ट्वाइस लिया हुआ है। तो जब हम इसे गर्म करते हैं तो यहाँ पर बनता है पी बी ओ और एन ओ टू और यहाँ पर ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर लेड नाइट्रेट के तापीय अपघटन से भी ऑक्सीजन गैस उत्पन्न की जा सकती है। आइए एक और रिएक्शन देखते हैं जिसमें कि हम ऑक्सीजन गैस प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है पोटेशियम परमैंगनेट। तो यहाँ पर भी हम पोटेशियम परमैंगनेट को गर्म करेंगे और पोटेशियम परमैंगनेट को गर्म करने पे बनेगा पोटेशियम मैग्नेट और मैग्नीज डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होती है। तो इन तीनों अभिक्रियाओं को आप याद रखिएगा, बहुत कॉमन रिएक्शन है और बार-बार ये रिएक्शन आपको देखने को मिलेंगे। क्लास इलेवेंथ में भी आपने इन रिएक्शन को पढ़ा हुआ है। आइए देखते हैं कि ऑक्सीजन निर्माण की अन्य विधि कौन सी है। तो बात करें हम दूसरी विधि के बारे में, तो विद्युत रासायनिक श्रेणी में नीचे के तत्वों के ऑक्साइडों तथा कुछ धातुओं के उच्चतर ऑक्साइडों के तापीय अपघटन के द्वारा भी डाइऑक्सीजन उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर हमने लिया है सिल्वर ऑक्साइड ए जी टू ओ। जब हम इसका तापीय अपघटन करते हैं तो सिल्वर और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होता है। ठीक इसी प्रकार अगर हम एच जी ओ को लें, यानी कि मर्क्यूरिक ऑक्साइड को लें, जब हम इसे गर्म करेंगे तो मर्क्यूरिक और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होता है। यह भी एक तापीय अपघटन अभिक्रिया है। तो आप देख सकते हैं कि ए जी टू ओ और एच जी ओ ये दोनों विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन से नीचे पाए जाते हैं, यानी कि ये जो ऑक्साइड है जब इनका हम तापीय अपघटन करते हैं तो इनसे जो ऑक्सीजन है वह पूरी तरह से अलग हो जाता है। लेकिन हम विद्युत रासायनिक श्रेणी में ऊपर के जो तत्व हैं, जो उच्चतर ऑक्साइड हैं, अगर हम उनका तापीय अपघटन करते हैं तो वहाँ पर ऑक्सीजन पूरी तरह से नहीं निकलता। जैसे यहाँ पर हमने P B three O four लिया हुआ है, इसको जब हमने गर्म किया तो यहाँ पर पी बी ओ मिला और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न हुआ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं निकला हुआ है, पी बी ओ यानी कि पी बी के साथ ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। तो जो उच्चतर ऑक्साइड है जब हम उनको गर्म करते हैं तो वहाँ पर ऑक्सीजन पूरी तरह से नहीं निकल पाता। हाँ, ये कर सकते हैं कि अगर हम ताप की मात्रा बढ़ा दें यानी कि हायर टेम्परेचर ले लें तब ऑक्सीजन निकल सकता है, लेकिन सामान्य ताप पर पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं निकलता। इसी तरह एक और एग्जांपल ले सकते हैं, यहाँ पर लेड डाइऑक्साइड है, इसको भी अगर हम गर्म करें तब भी पी बी ओ ही मिलेगा और ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होगी। तो पूरी तरह से ऑक्सीजन को रिमूव करने के लिए हमें उच्चतम ताप की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन यहाँ पर हम उतना अधिक ताप नहीं लगा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं निकल रहा है। तो जब आप धातुओं का निष्कर्षण पढ़ेंगे तो वहाँ पर देखेंगे कि कैसे हम धातुओं का अपचयन कराते हैं और कैसे वहाँ पर ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है। तो आइए अगली विधि की ओर चलते हैं और देखते हैं कि कैसे ऑक्सीजन का निर्माण होता है। तो हाइड्रोजन परऑक्साइड का अपघटन करके देखते हैं। तो क्लास इलेवेंथ में आपने हाइड्रोजन परऑक्साइड के बारे में डिटेल से पढ़ा था। तो हम सभी जानते हैं कि जो हाइड्रोजन परऑक्साइड है एक अस्थायी यौगिक है जो स्वतः ही मंद वेग से अपघटित होता है, जिससे जल और डाई ऑक्सीजन गैस बनती है। तो यदि आप इसकी अभिक्रिया को देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है एच टू ओ टू यानी कि हाइड्रोजन परऑक्साइड यह स्वतः विघटित हो गया और जल तथा ऑक्सीजन का निर्माण किया है। और यदि हम ऑक्सीजन की अधिक मात्रा चाहते हैं और बहुत जल्दी चाहते हैं तो इसके लिए हमें सूर्य के प्रकाश या फिर सूक्ष्म विभाजित धातुओं, मैग्नीज डाइऑक्साइड आदि की उपस्थिति में हाइड्रोजन परऑक्साइड का अपघटन करना होगा। तो जब हम इनकी उपस्थिति में हाइड्रोजन परऑक्साइड का अपघटन करते हैं तो हमें बहुत तेज़ी से और अधिक मात्रा में डाई ऑक्सीजन गैस प्राप्त होता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने जाना कि कैसे हम छोटे-छोटे विधियों यानी कि प्रयोगशाला विधि का प्रयोग करके ऑक्सीजन गैस उत्पन्न करते हैं। तो आने वाले वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम औद्योगिक विधि का प्रयोग करके लार्ज स्केल पर यानी कि अधिक मात्रा में ऑक्सीजन गैस उत्पन्न कर सकते हैं। इसके अलावा हम जानेंगे कि कैसे हम वायु से ऑक्सीजन गैस प्राप्त कर सकते हैं या फिर कैसे हम जल को विघटित करके ऑक्सीजन गैस प्राप्त कर सकते हैं। तो ये सभी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। हमारे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।